जब इस सीरीज का ट्रेलर आया था तो काफी ज्यादा बढ़िया लगा था, लेकिन ये सीरीज कंप्लीट करने के बाद मैं ये नहीं कह सकता जो मैंने ट्रेलर के लिए बात सोची थी कि काफी बढ़िया है। तो आज की इस वीडियो में चर्चा करेंगे Mai Web Series के बारे में, जिसे Netflix के ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज किया गया। टोटल इसके अंदर छह एपिसोड है और हर एपिसोड की जो लेंथ है वो तकरीबन पैंतालीस मिनट के आसपास रखी गई है। अब इस सीरीज की कहानी की चर्चा करते हैं। अगर आपने ट्रेलर देखा है तो आपको कहानी पता चल भी गई होगी, नहीं देखा है तो मैं बैठा ना, मैं बता देता हूँ। एक लेडी है जिसका नाम होता है शील चौधरी, उसकी बेटी है सुप्रिया चौधरी। शील चौधरी के सामने उसकी बेटी को एक ट्रक ड्राइवर उड़ा देता है। अब स्टार्टिंग में तो सबको लगता है कि यार ये एक्सीडेंट है, लेकिन धीरे धीरे शील चौधरी को पता चलता है कि इसके पीछे कोई कारण था, सो उसकी जो बेटी है उसको मारा गया और वो अपने उन कारण को जानने के लिए अपनी तहकीकात शुरू करती है। यहाँ से थोड़े बहुत थोड़े बहुत सस्पेंस बनने हमारे सामने शुरू हो जाते हैं। वैसे एक एडवाइस दूंगा कि ये जो मेडिकल फील्ड वाले होते हैं या मेडिकल लाइन वाले होते हैं, इनसे थोड़ा सा बच के रहो, क्योंकि इनका दिमाग अलग ही लेवल का होता है, जैसा इस सीरीज में देखने को मिलेगा। और जब शील चौधरी अपनी बेटी के हत्यारों या फिर हत्या का कारण ढूंढने लगती है तो साथ ही साथ इसकी जो गृहस्थी के ऊपर क्या असर पड़ रहा है वो भी हमें इसमें देखने को मिलता है, और इसकी गृहस्थी में क्या प्रॉब्लम ऑलरेडी चल रही है वो भी चीजें हमारे सामने रखी गई हैं। खैर इस सीरीज की मुझे सबसे अच्छी बात लगी कि इसमें एक उदासी जैसा या सीरियस जैसा माहौल रखा गया है। जैसी रिक्वायरमेंट थी कि सभी उदास हैं, ये बहुत सारी डार्क है, इतनी ज्यादा डार्क तो नहीं है, लेकिन एक उदासी वाला जो माहौल है वो मुझे अच्छा लगा। इस सीरीज का फर्स्ट एपिसोड मुझे काफी ज्यादा पसंद आया, वो इसलिए क्योंकि यार इसका एक तो वेट मैं कर रहा था और मुझे लगा कि इसमें नई कहानी देखने को मिलेगी, तो एक वो इच्छा थी, एक क्यूरियोसिटी थी इसको देखने की, मे बी इस कारण वो अच्छा लगा। लेकिन जैसे जैसे ये सीरीज आगे बढ़ रही है वैसे वैसे जो इंटरेस्ट जो है वो भी कम होता चला जाएगा। ऐसा मेरे साथ हुआ क्योंकि हमें कुछ भी ऐसा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी या फिर सस्पेंस करने वाला ऐसी चीजें हमारे सामने नहीं आती हैं। हाँ, इसमें कुछ सस्पेंस है। फॉर एग्जाम्पल कि जैसे शील चौधरी को पता चलता है कि उसकी बेटी का जो कारण था उसको मारने का, तो वहां पर जो रीजन रखा गया है, जो ट्रक ड्राइवर का जो रीजन रखा गया है, वो कोई इतना बड़ा रीजन या मैं कहूं कि इतना इंटेंस या डराने वाला कोई रीजन हमारे सामने नहीं होता। ठीक था जो हमें देखने को मिलता है, हमने पता नहीं कितनी बार वो चीजें देखी हुई हैं। सेकंड सस्पेंस मैं कहूंगा कि इस सीरीज के लास्ट में आता है। हाँ, मैं ये कह सकता हूं कि वो हमने सोचा नहीं होता है और वो इसमें डाल दिया होता है, आ, लेकिन बावजूद इसके वो हमारी कोई होश नहीं उड़ा देता कोई ओ अच्छा ये हुआ था क्या एक्चुअल में यहाँ पर, ये मतलब मतलब बताना नहीं चाहता बट वो हमारा कोई होश नहीं उड़ाते हैं वो लास्ट वाला जो सस्पेंस होते हैं। कुल मिलाकर बात इतनी है, सीरीज बहुत सिंपल है, बहुत एवरेज कह सकता हूँ, सिंपल क्या एवरेज कह सकता हूँ। कहानी इतनी मुझे इंटरेस्टिंग नहीं लगी है, काफियों को लग सकती है, लेकिन मैं अपने ओपिनियन दे रहा हूं कि हर एक को अपना ओपिनियन देने का तो अधिकार है। मुझे इतनी अच्छी नहीं लगी है। हाँ, इमोशनल करने की कोशिश करती है सीरीज, लेकिन नहीं हो पाते हैं।
एक्टिंग जो मैं बात करूं या परफॉर्मेंस की मैं बात करूं इस सीरीज में, हाँ वो काफ़ी अच्छी है। आ, सब कलाकारों ने अपना पूरी ईमानदारी से अपना कैरेक्टर है वो प्ले किया है, वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है। इस सीरीज में जो कमियां मुझे लगी वो यही थी कि कहानी से कनेक्ट नहीं हो पा रहे हैं। जैसा इसके अंदर इंटेंस जैसा माहौल रखा गया है उस लेवल की ये आती नहीं है, फिर कहेंगे जिससे इसकी उम्मीद मैंने की थी, जिसके ट्रेलर आया था, उन उम्मीदों पे खरी नहीं उतरती है। तो मेरी तरफ से इस सीरीज को मैं देना चाहूंगा 4.5 आउट ऑफ 10। अगर आप लोगों ने सीरीज देखी है तो आप अपना कमेंट सेक्शन में मतलब कि विचार रख सकते हैं। जिन्होंने नहीं देखी है तो वो भी विचार कर सकते हैं। आपको परफॉर्मेंस से थोड़ी बहुत थोड़ा बहुत इसमें नयापन आपको मिल जाएगा, आपको वो देखना तो आप देख सकते हैं। IMDb के ऊपर इसको अच्छी खासी रेटिंग मिली हुई है, लगभग 8 स्टार के नज़दीक इसको 8 आउट ऑफ 10 इसको रेटिंग मिली हुई है। जैसे मैंने कहा यार देखो अपना अपना एक ओपिनियन होता है, आपका अपना ओपिनियन हो सकता है, मेरा अपना ओपिनियन है, मैं अपना ओपिनियन आप लोगों के सामने रख रहा हूँ। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।